हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। पढ़ाई लिखाई आपकी बहुत अच्छे से चल रही होगी साथियों। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Exam Drishti पर। और दोस्तों आज की डेट है 9 अगस्त 2022 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affair हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। इसकी पीडीएफ आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूं मैं इसके बारे में। इसका जो लिंक है telegram चैनल का वो हमारा कहाँ पर है, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी। सारी इसकी पीडीएफ वगैरह, बाकी के और लेक्चर्स की पीडीएफ और सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं पर मिलेगी। इसके अलावा जो हमारा एप्लीकेशन है दोस्तों, Exam Drishti नाम का जो एप्लीकेशन है, वो एप्लीकेशन आप लोग ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा और उसकी भी लिंक कहाँ पर है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उससे आपको बहुत बहुत फ़ायदा होने वाला है साथियों। बहुत सारा कंटेंट आपको मिलेगा वहाँ पर। आ, वहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे, डिस्कशन मिल जाएगा और सारे बहुत सारे लेक्चर्स वहाँ पर मिल जाएंगे, पीडीएफ भी कई बारी, आ, इसके अलावा और सारी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएगी आपको। सेशन को आगे बढ़ेंगे, सेशन पर शुरुआत करेंगे हम सेशन की। आप लोग जल्दी से शेयर कर दीजिए साथियों, क्योंकि देखिए आप लोग शेयर कर दिए करिएगा। होता क्या है देखिए, जब आप शेयर नहीं करेंगे तो बहुत दिक्कत होती है। दिक्कत इस वे में होती है कि आपके पैसे तो लगते नहीं हैं गाइज, इससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है। देखो आपको अगर फ्री में कोई चीज़ अवेलेबल हो रही है और ऐसी चीज़ जो कि पैसों से अवेलेबल नहीं हो, तो उसका थोड़ा सा केयर करनी चाहिए आप लोगों को, है ना। कहते हैं ना शेयरिंग इज़ केयरिंग, तो शेयर कर दीजिए प्लीज़, सेशन को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चलते हैं हम अपने आज के सेशन पर। जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि आपके भाई बंधु और बाकी सभी लोग जुड़ जाएं और वो भी शुरू से ही देखें, ठीक है, किसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन उनसे मिस ना हो। तो जल्दी से कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए। सुर्खियों की बात करते हैं आज की। देखिए 7 अगस्त को देश में मनाया गया राष्ट्रीय हथकरघा दिवस। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में निकहत जरीन ने बॉक्सिंग में जीता स्वर्ण पदक। निकहत जरीन ने अपने अपोजिट, जो इनकी अपोजिट खिलाड़ी थी उसको इतना धुना भाई साहब, इतना इतना ठोकाए, इतना ठोकाए इन्होंने, बस वो हाथ जोड़ गई थी, वो फिर भी नहीं मानी है। <laughs> निकहत जरीन बहुत ठोका इन्होंने अपने प्रतिद्वंदी को। खैर डिस्कस करेंगे ही हम आगे। आ, आगे बात करते हैं। हाल ही में विश्वनाथन आनंद को शतरंज खेल की वैश्विक संचालन संस्था FIDE, F I D E, FIDE का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने जीता SAFF, South Asian Football Federation under 20 championship 2022 का खिताब। हाल ही में नल्ला थम्बी कलाइसेल्वी को बनाया गया वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस आई आर की पहली महिला महानिदेशक। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय सेना द्वारा किया गया स्काईलाइट नामक उपग्रह संचार अभ्यास। हाल ही में किस उत्तराखंड अच्छा ये नहीं है। हाल ही में उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में विकसित किया गया मोदी सर्किट, मोदी जी के बारे में भी डिस्कस करेंगे। हाल ही में के वी सुब्रमण्यम की अध्यक्षता में विदेशी निवेश को बढ़ावा देने के लिए सेबी ने गठित की एक समिति। चीन ने ताइवान के पास किया अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास। हाल ही में संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया बढ़े चलो अभियान। दोस्तों ये थी आज की सुर्खियां। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए आगे बढ़ने से पहले, ये हमारा कोर्स चल रहा है साथियों मिशन एसडीएम का। आप लोग चाहे यूपीपीएससी 2023 की तैयारी कर रहे हो, उससे आगे की तैयारी कर रहे हो, तो मैं चाहूँगा आप लोग इस बैच को जरूर ज्वाइन करें। इसमें आपको बहुत बहुत फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। आपकी तैयारी को बूस्टअप देने के लिए, आपकी फुल प्री आपकी फुल प्रिपेयर करा, कराने के लिए आपको यूपीपीएससी के लिए, यूपीपीएससी यूपीपीसीएस की फुल प्रिपरेशन के लिए आप इसको जरूर ज्वाइन करें। ये एक तरह से कॉम्बो है दोस्तों। यहाँ पर आपको यूपीएससी प्री का फर्स्ट पेपर मिलेगा, यूपीएससी प्री का सेकंड पेपर की भी तैयारी मिलेगी, और मेंस सभी चारों पेपर मेंस के जनरल हिंदी, इसके अलावा एसे राइटिंग का फुल आपको कवर कराया जाएगा, सारा सिलेबस कवर कराया जाएगा। और दोस्तों सबसे अच्छी बात इसकी ये भी है कि इसमें इंटरव्यू भी शामिल है। आपको इंटरव्यू की भी प्रिपरेशन साथ के साथ कराई जाएगी, क्योंकि देखो अगर हम ये सोचें कि इंटरव्यू बाद में कर लेंगे तो नहीं संभल पाती हैं चीज़ें गाइज, मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए इंटरव्यू की भी तैयारी साथ ही साथ करनी चाहिए। तो ये बैच आप लोग जरूर ज्वाइन करें। यहाँ पर आपको बहुत सारे पीडीएफ, मतलब सारी पीडीएफ मिलेंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, यहाँ पर डेली लाइव क्लासेस भी मिलेंगी आपको, क्लास नोट्स सभी कुछ अवेलेबल होगा। सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज आपके टेस्ट होंगे, प्रीलिम्स के, मेंस के, क्वेश्चन मेंस की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपको कराई जाएगी, डाउट सेशन होंगे स्पेशल आपके, और 10 से 12 मंथ में मंथ में यानी 10 से 12 महीने में आपका सिलेबस पूरा खत्म कर दिया जाएगा, कवर कर दिया जाएगा पूरा, और आपकी एक बेहतर तैयारी हो जाएगी। अगर दोस्तों आपका एसडीएम बनने का सपना है तो इस मिशन एसडीएम बैच को जरूर ज्वाइन करें। और बाईलिंगुअल बैच है ये हमारा, क्लियर, यानी कि दोनों ही लैंग्वेजेस में है ये, चाहे आप हिंदी मीडियम हो आपका या फिर आपका इंग्लिश मीडियम हो। क्लियर दोस्तों, दोनों ही लैंग्वेज में आप इसमें मतलब इसको आप एनरोल करा सकते हैं अपने आप को। चलिए अब हम आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं गाइज। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? देखिए नेशनल हैंडलूम डे मनाने के इसके कारण क्या थे वो सभी डिस्कस करेंगे। इसका राइट आंसर वैसे दोस्तों 7 अगस्त है। होता क्या है, आपको ध्यान होगा, आपको ध्यान नहीं मतलब पढ़ा है आपने अच्छे से हिस्ट्री में। 1905 में क्या होता है, 1905 में दोस्तों बंगाल विभाजन होता है, और उस समय गवर्नर जनरल कौन थे, वायसराय हुआ करते थे लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन ने निर्णय लिया कि बंगाल को विभाजित कर दिया जाए। इसके विरोध में टाउन हॉल कहां पर है, कलकत्ता में। कल कोलकाता के टाउन हॉल में एक महासभा आयोजित की गई, जनसभा आयोजित की गई और स्वदेशी आंदोलन आंदोलन शुरू कर दिया गया था। क्लियर, सुनिएगा आगे। इसमें ये जो दिवस है सात अगस्त हथकरघा दिवस, ये इसी के ही प्रतीक के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि ये जो स्वदेशी जो आंदोलन था, बहिष्कार जो आंदोलन था साथियों, वो हमारे स्वदेशी का प्रतीक था। हमारे यानी कि जो विदेशी वस्तुएं थी उनका बहिष्कार किया जा रहा था, इसी को एक प्रतीक के रूप में प्रतिवर्ष सात अगस्त को ये हथकरघा दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस है, ध्यान रखिएगा। पहली बार कब मनाया गया था गाइज? पहली बार ये सात अगस्त 2015 को मनाया गया था। क्लियर? और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है हथकरघा उद्योग को मजबूत करना और दुनिया में हथकरघा उद्योग को और खादी को एज ए ब्रांड के तौर पर पेश करना, भारत को ब्रांड बनाना इन सब चीज़ों का। क्लियर हुआ सारी बातें? चलते हैं आगे। कुछ महत्वपूर्ण सवाल जो कि आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, और ये है बंगाल विभाजन की तारीख क्या थी गाइज? बंगाल विभाजन की तारीख थी फ्रेंड्स 16 अक्टूबर 1905। खादी ग्रामोद्योग आयोग की स्थापना 1956 में होती है। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 8 अगस्त 1942 को होती है। भाला फेंक दिवस 7 अगस्त को, इसी दिन पिछले साल 7 अगस्त को हमारे जो नीरज चोपड़ा जी हैं उन्होंने टोक्यो ओलंपिक में क्या जीता था? गोल्ड जीता था। इसीलिए 7 अगस्त को प्रति वर्ष अब भाला फेंक दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया था। क्लियर? हिरोशिमा दिवस 6 अगस्त को, नागासाकी दिवस 9 अगस्त को और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में निकहत जरीन ने बॉक्सिंग में कौन सा पदक जीता? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों ये। बॉक्सिंग में इन्होंने गोल्ड जीता था। भाई साहब जब मैच इनका हो रहा था तो दो, जो इनका दूसरे वाले अपने यानी कि प्रतिद्वंदी को ये कोई मौका दे ही नहीं रही थी, उसमें ठोका ठोक ठोका ठोक ठोका ठोक लगी रही उसमें, हाथ जोड़ गई थी बेचारी, पर फिर भी नहीं, उसको पानी पिला दिया इन्होंने ठोक ठोक के। इन्होंने इतने उसको घूंसा मारे, इतने घूंसा मारे, लग रहा था कि निखत जरीन किसी से लड़ के आई हैं, अपने गुस्से को अपने अपने प्रतिद्वंदी पर उतार रही हैं। <laughs> तो इन्होंने इनको गोल्ड मिला है गाइज, बहुत अच्छी बात है। भारत के पास में अब की बार हमारे यहाँ कॉमनवेल्थ में भारत के पास बहुत बहुत अच्छा बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा है। अभी की बात मैं बात करूँ तो भारत चौथे नंबर पर है, लेकिन कल हम डिस्कस कर लेंगे दोस्तों, आ, कल नहीं मतलब आज डिस्कस कर लेंगे इसको कि जो है कौन कौन, अब वैसे यहाँ पर मैं आपको सारी चीज़ों का सारे कौन कौन से मेडल कितने कहाँ मेडल आए, कौन से खिलाड़ी ने कौन सा मेडल जीता है, लेकिन दोपहर बाद इस शाम को या दोपहर को मैं आपके लिए एक स्पेशल क्लास लेकर आऊँगा केवल और केवल कॉमनवेल्थ गेम्स, क्योंकि आज पता लग ही जाएगा, अब ख़त्म हो गए हैं राष्ट्रमंडल खेल और पता लग ही जाएगा कौन टेबल में कौन से मेडल टैली में कितने नंबर पर है, भारत चौथे नंबर पर है या पाँचवें नंबर पर है। तो सारी चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे, आप लोग याद रखिएगा, हम इसके लिए स्पेशल वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए। तो निखत जरीन ने बर्मिंघम में क्या जीता? स्वर्ण पदक जीता है।
और आयरलैंड की कार्ले मैकनाउल को इन्होंने हराया, पाँच जीरो से हरा दिया, है ना। और ये अड़तालीसवां मेडल था ये टीम इंडिया का। इसके अलावा बॉक्सिंग में तीसरा गोल्ड मेडल है। दिलचस्प बात यह है कि निखत पहली बार देश के लिए कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीती हैं, पहली बार कॉमनवेल्थ। इससे पहले उन्होंने जो बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुई थी दोस्तों, वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप, बताइए कहाँ पर हुई थी ये, उसमें इन्होंने गोल्ड जीता था। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ पर हुई थी जल्दी से बताइए। और ये बताइए मुझे कि पांच बार की विश्व चैंपियन कौन है हमारे यहाँ पर, भारत की पांच बार की विश्व चैंपियन बॉक्सिंग में कौन है, जल्दी से आप लोग आंसर करिए। मैं चाहूँगा आप सभी लोग पार्टिसिपेट करें। हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत को अब तक के जो पदक प्राप्त हुए हैं उनकी यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। राष्ट्रमंडल खेल में दोस्तों, दोस्तों मैं डेली आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ ये सब चीज़ें कि मैं हालांकि इतना बता करके आगे निकल सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ आपको सारी चीज़ें रट जाएँ, क्योंकि अब, अब देखो ये कॉमनवेल्थ गेम खत्म हो गए हैं, अब आप भर भर के यूट्यूब पर देख लीजिए, भर भर के देख लीजिएगा, सब लोग भर भर के बनाएंगे वीडियोज, लेकिन हम तब तक वो बना रहे हैं, हम तब तक पूरा मेडल वगैरह सब कुछ हम याद कर चुके होंगे, है ना। और स्पेशल वीडियो मैं आपके लिए लेके ही आऊँगा, तो डोंट वरी। चलिए, पहला एथलीट संकेत सरगर हैं, सिल्वर इन्होंने जीता है 55 किलोग्राम की स्पर्धा में, कुल 248 केजी इन्होंने वेट उठाया था। गुरुराज पुजारी दूसरा मेडल आया था हमारा, कांस्य जीता था इन्होंने। मीराबाई चानू गोल्ड, पहला गोल्ड भारत के लिए मीराबाई चानू ने जीता। विंध्या रानी ने सिल्वर, जेरेमी लाल रिनुंगा ने गोल्ड और अंचिता शेओली ने गोल्ड जीता था। सुशीला देवी लिकमाबाम ने रजत पदक जीता और विजय कुमार यादव ने कांस्य जीता था जूडो में। हरजिंदर कौर ने कांस्य जीता। भारतीय महिला लॉन बॉल्स टीम ने गोल्ड जीता था। पुरुष टेबल टेनिस ने गोल्ड, विकास ठाकुर सिल्वर जीता है। बैडमिंटन मिक्स्ड टीम ने सिल्वर, लवप्रीत लवप्रीत सिंह ने वेट लिफ्टिंग में कांस्य पदक जीता है गाइज। गुरदीप सिंह वेट लिफ्टिंग में कांस्य जीता है। सौरभ घोषाल ने स्क्वैश में कांस्य जीता है। तेजस्विन शंकर ने हाई जंप का पहला कांस्य पदक जीता है। तुलिका मान सिल्वर, सुधीर ने पैरा पावर लिफ्टिंग में गोल्ड जीता है। पैरा पावर लिफ्टिंग का पहला गोल्ड है, ये ध्यान रखिएगा। मुरली श्रीशंकर लॉन्ग जंप में सिल्वर जीता है। बजरंग पुनिया ने गोल्ड 65 केजी वेट कैटेगरी में free style. Sakshi Malik free style में गोल्ड जीता इन्होंने 62 केजी में। दीपक पुनिया फ्री स्टाइल गोल्ड जीता। अंशु मलिक ने सिल्वर, दिव्या काकरान ने कांस्य पदक जीता। मोहित ग्रेवाल ने कांस्य पदक जीता। प्रियंका गोस्वामी ने सिल्वर और अविनाश सावले ने भी सिल्वर जीता। यहां तक 28 हो गए। अब ये विमेन टीम ने ब्रॉन्ज जीता, हॉकी विमेन टीम ने ब्रॉन्ज जीता है। ये जो नीतू घंघास हैं, इन्होंने बॉक्सिंग में 48 केजी कैटेगरी में गोल्ड जीता है। अमित पंघाल ने, इन्होंने गोल्ड जीता है बॉक्सिंग में, और नवीन ने रेसलिंग में गोल्ड जीता है। इसके अलावा विनेश फोगाट ने गोल्ड जीता है साथियों, और रवि दहिया ने रेसलिंग में गोल्ड जीता।
नेक्स्ट है मेंस टीम, लॉन बॉल की मेंस जो टीम है उन्होंने सिल्वर जीता, जबकि जो विमेंस टीम है लॉन बॉल्स की, इन्होंने यानी कि विमेन टीम ने गोल्ड जीता था, ठीक है। जैस्मिन ने ब्रॉन्ज जीता है बॉक्सिंग में, और निखत जरीन ने हमने अभी डिस्कस किया ही था, गोल्ड जीता इन्होंने, और एल्डहोस पॉल ने गोल्ड जीता है एथलेटिक्स में, मेंस की जो ट्रिपल जंप में जीता है इन्होंने, जबकि संदीप कुमार ने ब्रॉन्ज जीता है, इन्होंने दस हज़ार मीटर रेस वॉक में, दस किलोमीटर की रेस वॉक में इन्होंने ब्रॉन्ज जीता। अन्नू रानी ने ब्रॉन्ज जीता है भाला फेंक में, और ये हसमुद्दीन ने ब्रॉन्ज जीता है। दीपक नेहरा ने ब्रॉन्ज जीता रेसलिंग में, और सोनल पटेल ने पैरा, ये जो पैरा टेबल टेनिस में इन्होंने ब्रॉन्ज जीता है, ध्यान, ध्यान रखिएगा सिंगल्स में। नेक्स्ट है रोहित टोकास ने ब्रॉन्ज जीता है बॉक्सिंग में, और भवीना पटेल ने गोल्ड जीता है गाइज पैरा टेबल टेनिस में, इन्होंने टोक्यो में भी इन्होंने जीता था। इसके अलावा श्रीजा और शरत ने, इन दोनों ने मिक्स्ड टेबल टेनिस में डबल्स मिक्स्ड में गोल्ड जीता है। पूजा सिहाग ने 76 केजी में विमेन रेसलिंग में ब्रॉन्ज जीता इन्होंने। क्लियर, ये सारे हमने गोल्ड और मतलब मेडल्स डिस्कस कर लिए हैं, और जो स्पेशल वीडियो आएगी उसमें और बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। क्लियर। नेक्स्ट, हाल ही में शतरंज खेल की वैश्विक संचालन संस्था FIDE, F I D E, FIDE का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? ये कौन है? ये हैं पांच बार के विश्व शतरंज चैंपियन विश्वनाथ आनंद। इन्होंने साथियों इनको उपाध्यक्ष बनाया गया फिडे का। क्लियर। और अभी जो फोर्टी फोर्थ फिडे शतरंज ओलंपियाड कहाँ पर हो रहा है दोस्तों? ये, ये हो रहा है चेन्नई में, ध्यान रखिएगा आप लोग। क्लियर। चलते हैं आगे, इनके बारे में कुछ और बातें जाने तो हम, ये शतरंज के खिलाड़ी हैं विश्वनाथन आनंद को, और इनको उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा चवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के दौरान इस पर मतदान वगैरह हुए थे, ठीक है। और जबकि जो आर के डी वोरकोविच है, इनका नाम याद रखिएगा, ये अभी दोबारा अध्यक्ष चुना गया है फिडे का, आर के डी वोरकोविच को, जबकि उपाध्यक्ष हमारे विश्वनाथन आनंद को चुना गया है। इंपॉर्टेंट सवाल इस टॉपिक से रिलेटेड है, भारत के प्रथम ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद हैं। विश्वनाथन आनंद कितनी बार के विश्व शतरंज चैंपियन है? पांच बार के। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कब प्राप्त हुआ था इनको? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। देखो उस समय राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के नाम से जाना जाता था, और आजकल राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को, अवार्ड को ध्यानचंद अवार्ड के नाम से जाना जाता है, मेजर ध्यानचंद, या ध्यान रखिएगा, है ना। खेलों का सबसे टॉप अवार्ड है ये। भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर विजयलक्ष्मी पंडित, सबसे युवा ग्रैंड मास्टर है अभिमन्यु मिश्रा। विश्वनाथन आनंद की आत्मकथा है माइंड मास्टर। भारत के पिछहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर वी प्रणव, चौहत्तरवें राहुल श्रीवास्तव और तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर भारत के वो थे भरत सुब्रमण्यम। ये सारी बातें यहाँ पर हमने डिस्कस करी, याद रखिएगा आप लोग।
नेक्स्ट है गाइज कि SAFF South Asian Football Federation SAFF under twenty championship 2022 का खिताब हाल ही में किसने जीता है? दोस्तों ये जीता है, यहाँ पर आप ये पिक्चर देख सकते हैं। सैफ यानी कि ये किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है ये, ध्यान रखिएगा ये टूर्नामेंट जो किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है ये, और भारत ने ये जीता है। अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप 2022 किसने जीती है? भारत ने। Right answer is A. Clear. इसके बारे में कुछ और चीज़ें जाने तो हम under twenty South Asian Football Federation किसने जीती है? भारत ने जीती है गाइस ये। और ये टूर्नामेंट का चौथे संस्करण के फाइनल में किसने हराया? किस भारत ने बांग्लादेश को पाँच दो से हराया था और दूसरी बार टाइटल अपने नाम किया। क्लियर। भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में ये खेला जा रहा है, याद रखिएगा। और शीर्ष अगर हम पुरस्कारों की बात करें तो शीर्ष स्कोरर पुरस्कार किसको मिला है? गुरकीरत सिंह को। आठ गोल बनाए थे इन्होंने। जबकि सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार मिला गुरकीरत सिंह को, यानी कि दोनों ही पुरस्कार इनको मिले हैं। और सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर मिले हैं सोम कुमार को। ध्यान रखिएगा अपनी इन सारी चीज़ों को। अच्छा, भुवनेश्वर में कलिंगा स्टेडियम कहाँ पर है? याद रखिएगा भुवनेश्वर में। एक मुझे आंसर करिए कि हॉकी का, हॉकी का, हॉकी का सबसे बड़ा स्टेडियम भारत का कौन सा है? इसका हॉकी का सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ पर है ये याद रखिए, और वो सब मुझे बताइए जल्दी। और चलो मैं इसका नाम बता देता हूँ दोस्तों, इसका नाम है बिरसा मुंडा स्टेडियम। चलो अब तो बता दो कम से कम बिरसा मुंडा स्टेडियम कहाँ पर है। ये जो बिरसा, बिरसा मुंडा स्टेडियम है ना गाइज, ये हॉकी का भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम है। और क्रिकेट का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है? मोटेरा। ठीक है, दूसरा कहाँ पर है? दूसरा है बर्मिंघम में। बर्मिंघम में है या ऑस्ट्रेलिया में? ऑस्ट्रेलिया के में कौन से शहर में है? जल्दी से आप लोग बताइए, ऑस्ट्रेलिया के कौन से शहर में? दूसरा। और अच्छा तीसरा बता देता हूं मैं, तीसरा जो है जयपुर में बनाया जा रहा है, ध्यान रखिएगा। पहला और तीसरा जो कि सबसे बड़ा विश्व का वो भारत में बन रहे हैं। क्लियर। और बिरसा मुंडा स्टेडियम कहां पर है? चलिए ये भी मैं आपको बता देता हूं गाइज, इसको राउरकेला में बनाया जा रहा है, ध्यान रखिएगा। ये जो है राउरकेला में है और ये हॉकी का सबसे बड़ा स्टेडियम है भारत का। क्लियर। चलते हैं आगे, दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ये इसका लोगो आप यहाँ देख सकते हैं, सैफ इसको बोलते हैं, South Asian Football Federation. Football का टूर्नामेंट है ये, क्लियर, याद रखिएगा। और अध्यक्ष का क्या, अध्यक्ष कौन है इसके? काजी सलाहुद्दीन अध्यक्ष हैं। उन्नीस सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना होती है। मुख्यालय कहाँ पर है सैफ का? ढाका, बांग्लादेश में है। और बांग्लादेश में कौन सा संगठन है जिसका हेडक्वार्टर है? जल्दी से बताइए। महासचिव अनवारुल हक हैं। पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन क्या है इसके, यानी कि एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन के अंतर्गत इसको दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ का गठन किया गया था।
क्लियर? ये सारी बातें यहाँ पर हमने डिस्कस करी। गाइस सेशन को जल्दी से शेयर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ में जल्दी से शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमारे एप्लीकेशन इन सबको जरूर डाउनलोड कर, कर लीजिए आप लोग। चलते हैं आगे। ये जो महत्वपूर्ण सवाल है गाइज, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज। पहला जो सवाल है वो है, विश्व अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय गाइज ये हैं रूपल चौधरी। कौन है? रूपल चौधरी। और ये कहाँ की, हमने कल ही डिस्कस किया, ये मेरठ की रहने वाली हैं। क्लियर? मेरठ की, शाहपुर जैनपुर की रहने वाली हैं और किसान की बेटी हैं। इन्होंने दो मेडल जीते हैं। इन्होंने कहाँ पर? विश्व अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप। और ये कहाँ पर हो रही थी? ये हो रही थी दोस्तों कोलंबिया में। ये सारी बातें हमने इसके बारे में डिस्कस कर ली। आगे है चवालीसवां शतरंज ओलंपियाड चेन्नई में है। और जो भारतीय हमारी टीम है शतरंज की, उसने किसको हराया है? हंगरी को हराया, याद रखिएगा आप ये भी। नेक्स्ट राष्ट्रमंडल, नेक्स्ट जो है राष्ट्रमंडल खेल 2022 कहाँ पर हो रहे हैं? बर्मिंघम में हो रहे हैं और अब समाप्त हो चुके हैं। तैंतीसवां ओलंपिक 2022 का 2024 कहाँ पर होगा? ये होगा दोस्तों पेरिस में। और बत्तीसवां कहाँ पर हुआ था? बत्तीसवां हुआ था गाइज टोक्यो में। कितने पदक जीते भारत ने? भारत ने जीते सात पदक, एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज। और भारत की रैंक कौन सी थी? ओवरऑल अड़तालीसवें नंबर पर भारत आया। ये सारी बातें यहाँ पर हमने ओलंपिक के बारे में डिस्कस किया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स हरियाणा में हुए थे संपन्न। हरियाणा पदक तालिका में टॉप पर था। मेरा जो लैपटॉप हैंग कर गया था। चलिए अब शुरुआत करते हैं दोबारा से। खेलो इंडिया यूथ गेम्स दोस्तों हरियाणा में हो रहे हैं, हरिया, हरिया, हरियाणा में हुए हैं और टॉप पर कौन है मेडल टैली में? हरियाणा ही है। क्लियर? और इसका जो हम बात करें शुभंकर की, इसका जो शुभंकर था दोस्तों वो था धाकड़। और वीरा शुभंकर किसका था? जल्दी से नीचे आप लोग आंसर करेंगे। वीरा शुभंकर कौन से गेम्स का था? आगे चलते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स बेंगलुरु में संपन्न हुए थे और जैन यूनिवर्सिटी टॉप पर रही थी यहाँ पर। फीफा वर्ल्ड कप ये दोहा कतर में संपन्न होंगे, होने वाले हैं मतलब। और हॉकी वर्ल्ड कप 2023 की मेजबानी ओडिशा करेगा। क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक किसे बनाया गया? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, स्टार लगा लीजिएगा इस सवाल पर आप लोग। क्लियर? स्टार लगा लीजिएगा। कौन बनी है पहली महिला महानिदेशक सी एस I R की? अगर बात करें हम सी एस I R का तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है गाइस ये है scientific and industrial research council, ठीक है ना।
Council of scientific and industrial research, याद रखिएगा आप लोग। और जो है इसकी महिला, पहली महिला निदेशक किसे बनाया गया है? नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी को बनाया गया है। राइट आंसर इज ये वैज्ञानिक है। और ध्यान रखिएगा ये आप, ये आपने नाम सुना होगा, ये जो है लिथियम आयन बैटरी का आपने नाम सुना होगा, ये उनमें इस लिथियम आयन बैटरी के निर्माण में इनको बहुत बहुत ज़्यादा इनको ख्याति प्राप्त है गाइज। ध्यान रखिएगा लिथियम आयन बैटरी के क्षेत्र से जुड़ी हुई हैं। सी एस I R की बात करें तो इसके हेड कौन होते हैं, ये याद रखिएगा आप लोग, पीएम इसके हेड हो, हेड होते हैं। और अभी हेड कौन है, अभी पीएम कौन है, वो नरेंद्र मोदी हैं। यानी कि सी एस I R के हेड कौन है अभी, नरेंद्र मोदी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसके पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं, वो पीएम ही होते हैं। यानी कि पीएम की कुर्सी पर जो भी आदमी बैठेगा वो सी एस I R का ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा, हेड बन जाएगा। क्लियर। और कुछ बातें इसके बारे में डिस्कस करें तो पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है, नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। और देश भर के 38 अनुसंधान संस्थानों का ये एक महासंघ है, ध्यान रखिएगा। किसकी जगह लेंगी ये? ये जगह लेंगी शेखर मांडे का स्थान लेंगी ये। और अप्रैल में ये सेवानिवृत्त हो गई थी। कौन? शेखर मांडे। इसके अलावा इसके बारे में हमने बात कर ही ली है कि लिथियम आयन बैटरी के क्षेत्र में इनको बहुत बहुत ज़्यादा ख्याति प्राप्त है। और ये अभी फिलहाल जो है तमिलनाडु के कराईकुड़ी में सी एस I R की जो केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान है उनकी डायरेक्टर हैं ये। क्लियर सारी बातें यहाँ पर। आगे चलते हैं, सी एस I R के बारे में बात कर लेते हैं हम। इसके जो फुल फॉर्म है वो है council of scientific and industrial research. President Narendra Modi हैं। 26 सितंबर 1942 को इसका गठन होता है और किसके द्वारा? शांति स्वरूप भटनागर और एरकॉट यानी कि ए आर मुदलियार के द्वारा, यानी कि ए आर मुदलियार की पूरी जो फुल फॉर्म है वो है एरकॉट रामासामी। इन दोनों के द्वारा सी एस I R का गठन किया जाता है दोस्तों। आज़ादी से पहले की संस्था है, ध्यान रखिएगा। आपसे ये भी पूछा जा सकता है, तीन चार चार संस्थाएं दे दी, दे दी जाएंगी और जिनमें से आपको पूछ लिया जाएगा कि निम्न में से कौन सी संस्था आज़ादी से पूर्व गठित हुई थी। क्लियर, ऐसे सवाल बनते हैं। उनमें से तीन संस्था तो ऐसी होंगी जिनका गठन आज़ादी के बाद में हुआ था और एक ये सी एस I R हो सकती है। क्लियर, तो याद रखिएगा इस तरह के सवाल बनेंगे। सब्सिडरीज क्या है इसकी? National physical laboratory of India इसकी सब्सिडरीज है, यानी कि इसी के अंतर्गत इसको गठन किया गया था। और पेरेंट इंस्टीट्यूशन इसका क्या है, यानी कि ministry of science and technology के अंतर्गत ये आती है। याद रखिएगा कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री के अंतर्गत। चलते हैं आगे, कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज। ये है कि भारत की प्रथम महिला सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीश कौन है? न्यायमूर्ति फातिमा बीबी। याद रखिएगा आप लोग इस चीज़ को। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल और दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी।
पहली आदिवासी समाज से आती हैं द्रौपदी मुर्मू, ध्यान रखिएगा। कहाँ की रहने वाली हैं? उड़ीसा मयूरभंज की रहने वाली हैं। ये सारी बातें हमने यहाँ पर इनके बारे में डिस्कस करी। भारत की प्रथम महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री ये हैं श्रीमती इंदिरा गांधी, और प्रथम क्या लास्ट यही है, उनके बाद में कोई बने ही नहीं है आज तक कोई महिला प्रधानमंत्री। भारत की प्रथम महिला आईएएस कौन है? श्रीमती अन्ना राजम मल्होत्रा, पहली महिला आईएएस हैं ये। और इंपॉर्टेंट सवाल है आज का इसमें, वो ये है गाइज, याद रखिएगा कि पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला डीएसपी अभी हाल फिलहाल में इनको नियुक्त किया गया है, और ये है मनीषा रोपेटा। अल्पसंख्यक समुदाय से आने वाली ये पहली डीएसपी महिला डीएसपी हैं, क्योंकि पाकिस्तान में हिंदू जो अल्पसंख्यक है ना, इसलिए तो अल्पसंख्यक समुदाय से आने वाली ये पहली महिला डीएसपी कौन है? मनीषा रोपेटा। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला न्यायाधीश ये है केतांजी ब्राउन जैक्सन, याद रखिएगा नाम इनका बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला यानी कि ब्लैक महिला न्यायाधीश, ध्यान रखिएगा, ब्राउन कह सकते हैं, केतांजी ब्राउन से नाम आप इनका नाम याद रख सकते हैं। अब ये नेक्स्ट सवाल है कि हाल ही में स्काईलाइट नामक उपग्रह संचार अभ्यास किसके द्वारा किया गया? स्काईलाइट है क्या, पहले आप ये ध्यान रखिए। देखो, जो भारतीय सेना के उपग्रह हैं जो चक्कर लगा रहे हैं, जो भारतीय सेना को अपडेट देते रहते हैं सैनिकों के बारे में, हर चीज़ के बारे में, तो वो क्या सही रूप में अभी काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इस सब की जानकारी के लिए ये भारतीय सेना के द्वारा ये अभ्यास किया गया था। नाम क्या है इसका? स्काईलाइट, याद रखिएगा। राइट आंसर इज सी, भारतीय सेना के द्वारा ये संपन्न किया गया है। आप, आप लोगों से पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों कि स्काईलाइट नामक अभ्यास हाल ही में किसके द्वारा किया गया? तो भारतीय सेना के द्वारा किया गया। क्यों किया गया, क्या उद्देश्य है इसको? इसका उद्देश्य है कि जो सेना के, जो इसरो के द्वारा जो सेना के उपग्रह लॉन्च किए गए हैं उनकी जांच करना कि क्या वो सही तरीके से चल रहे हैं या नहीं चल रहे, यानी कि कहने का मतलब है टेस्ट करना उपग्रहों का। क्लियर सारी बातें? कुछ बातें और ये कितने दिनों का ये अभ्यास था? पाँच दिनों का अभ्यास था, और इसके दौरान अंतरिक्ष आधारित अपने सभी संसाधनों का निरीक्षण करना था, परीक्षण करना था भारतीय सेना के द्वारा, ताकि उनके संचालन की तैयारियां सुनिश्चित किया जा सके। इसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया था, थल सेना के जितने भी सैटेलाइट कम्युनिकेशन एसेट हैं उन सभी का टेस्ट करना, क्योंकि थल सेना के भी सैटेलाइट है ना जो ऊपर चक्का लगा रहे हैं, जो कि हमारी इंडियन आर्मी को इंफॉर्मेशन देते हैं बहुत सारी चीज़ों के बारे में, तो उसके बारे में भी इन सभी जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन सैटेलाइट हैं उन सभी का टेस्ट करना था कि क्या वो सही ढंग से चल रही है या नहीं चल रही हैं। तो याद रखिएगा स्काईलाइट किसके द्वारा किया गया है? थल सेना के द्वारा। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, हाल ही में ई ओ एस टू और आज़ादी सेट उपग्रह इसरो के द्वारा लॉन्च किए गए हैं। क्लियर यहां तक? तो आपसे पूछा है कि कौन से लॉन्चिंग रॉकेट के द्वारा या लॉन्चिंग व्हीकल से इनको लॉन्च किया गया था, हमने डिस्कस भी करा था ये। तो एस एस एल वी के द्वारा इनको लॉन्च किया गया है दोस्तों। एस एस एल वी की फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है guys small Small satellite, small satellite launching vehicle, small satellite launching vehicle. इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है दोस्तों जो छोटे-छोटे उपग्रह हैं उनको, छोटे-छोटे उपग्रहों को लॉन्च करना। क्लियर। और इसरो ने इंफॉर्मेशन दी थी लॉन्च करने के बाद में कि जो आज़ादी सेट उपग्रह है वो अपने रास्ते से भटक गया है और इसको अब क्या कर दिया गया है, ये अब उनके कंट्रोल में नहीं है, जिसको इन्होंने, अ, अनसक्सेसफुल बताया आज़ादी सेट को, यानी कि ये सही ढंग से लॉन्च नहीं किया गया है। ग्रामीण छात्रों के द्वारा इसको बनाया गया था आज़ादी सेट, याद रखिएगा आप लोग, जबकि ई ओ एस टू को सफलतापूर्वक लॉन्च कर दिया गया था। आगे चलते हैं, इसके बारे में और जो सवाल हैं वो हैं कि ई ओ एस जीरो फोर, ये आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से लॉन्चिंग सिस्टम से या कौन से व्हीकल से, लॉन्चिंग व्हीकल से इसको लॉन्च किया गया था। दोस्त, दोस्तों ई ओ एस जीरो फोर को P S L V C fifty two से लॉन्च किया गया था। क्लियर। ई ओ एस की अब आपको एक चीज, अब आपको ये दिमाग में उठ रहा होगा सवाल कि साहब ये ई ओ एस क्या होते हैं। देखो ई ओ एस की फुल फॉर्म होती है गाइज अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, यानी कि ये सैटेलाइट जो होते हैं दोस्तों वो अर्थ को ऑब्जर्व करते हैं। Clear. P S L V C fifty three से तीन सैटेलाइट लॉन्च किए गए थे और ये सिंगापुर के सैटेलाइट थे। कौन कौन से? स्कूब, डी एस ई ओ और न्यू एस ए आर। इन तीनों सैटेलाइट्स का नाम याद रखिएगा। किस देश के हैं ये? सिंगापुर के हैं। किसने लॉन्च किए हैं? इसरो ने लॉन्च किए हैं। कौन से लॉन्चिंग सिस्टम से? P S L V C fifty three launching vehicle से इनको लॉन्च किया गया है। भारतीय सेना की स्थापना कब हुई थी? 1895 में भारतीय सेना की स्थापना होती है। उस समय भारत में अंग्रेजों का राज हुआ करता था अठारह सौ पचानवे में। क्लियर। चलते हैं आगे और नेक्स्ट है सिप्री की हालिया रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक परमाणु हथियार किसके पास हैं? रूस के पास। क्लियर। अभी सिप्री की जो हालिया रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया था कि पहले नंबर पर वर्ल्ड में न्यूक्लियर वेपन सबसे ज़्यादा रूस के पास हैं, दूसरे नंबर पर ये यूएसए के पास हैं और भारत के पास कितने हैं? 160, जबकि पाकिस्तान के पास में दोस्तों 165 न्यूक्लियर हथियार हैं। याद रखिएगा पाकिस्तान के पास में हमसे ज़्यादा हैं, छोटा सा देश है, न्यूक्लियर बनाने में लगा हुआ, बताओ। खैर नेक्स्ट है जी सैट ट्वेंटी फोर लॉन्च किया गया एरियन फाइव के द्वारा। क्लियर। कहां से? ये फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया था, फ्रेंच गुयाना से, और फ्रेंच गुयाना में कोरू से इसको लॉन्च किया गया था। सारी बातें आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली हैं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में मोदी सर्किट विकसित किया गया किया गया है? ये देखिए ये मोदी जी हैं और ये कौन है, इसका नाम पता है आपको? ये आदमी का, ये आदमी वही है जो स-, अ, जानवरों को यूं ही बस ऐवें ही उठा करके और बस खा जाता है, ऐसे खाता है जैसे बर्गर खा रहा हो, पिज्ज़ा खा रहा हो, है ना। नाम जो बता, जल्दी से बत-, बताइए आप लोग इसका नाम, नाम कमेंट सेक्शन में। आप लोगों ने देखा होगा इसको वाइल्ड, वाइल्ड लाइफ चैनल्स पे जो मैन वर्सेस वाइल्ड वगैरह ये सब आते हैं, वहाँ आप लोगों ने इनका नाम इसको देखा होगा किस तरह से खा जाता है सभी जानवरों को, है ना। तो हुआ क्या था दोस्तों, जिम कार्बेट नेशनल पार्क में टाइगर रिजर्व में मोदी जी के द्वारा इसके साथ मिलकर के शूट किया गया था।
है, इसमें जिम कार्बेट में जहां जहां ये घूमे थे, यानी कि मैन वर्सेस वाइल्ड का जो शूट हुआ था उस शूट में जहां जहां जिम कार्बेट में घूमे थे, ठीक है, जहां जहां पर शूट हुआ था एक्चुअली में, उस उस जगह पर मोदी सर्किट विकसित किया जाएगा। और कौन से टाइगर रिजर्व में? जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व में। क्लियर? कहां पर है ये? ये है दोस्तों उत्तराखंड में है ये, ध्यान रखिएगा इस सारी बातों को। आप लोग कुछ और डिस्कस करते हैं इनके बारे में। यहाँ पर आप ये कटिंग देख सकते हैं न्यूज़पेपर की, Jim Corbett national park Modi circuit बनाएगी धामी सरकार। यानी कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क में धामी सरकार, पुष्कर सिंह धामी, उत्तराखंड सरकार क्या बनाएगी? मोदी सर्किट बनाएगी। और पीएम के साथ शूट हुआ था man versus wild, man versus wild जो शूट हुआ था, और जहां जहां ये लोग गए थे जिन जिन स्थानों पर, उन सभी स्थानों को मिलाकर के मोदी सर्किट बनाया जाएगा। क्लियर सारी बातें, क्या है ये सब, है ना? तो अब आगे चलते हैं। उत्तराखंड के बारे में हम लोग डिस्कस करें तो दो राजधानियां हैं इसकी, एक तो देहरादून है और दूसरी है गैरसैंण। जो गैरसैंण है दोस्तों वो ग्रीष्मकालीन राजधानी है, आप लोग याद रखिएगा, ग्रीष्मकालीन राजधानी है। पुष्कर सिंह धामी ये कौन है? ये यहाँ के सीएम है। गवर्नर कौन है दोस्तों? गवर्नर है गुरमीत सिंह, ठीक है। विधानसभा की सीट सत्तर है और पुष्कर सिंह धामी यहाँ के सीएम हमने डिस्कस कर लिए हैं। लोकसभा सीट पाँच है। नौ नवंबर को क्या होता है? नौ नवंबर को उत्तराखंड दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि दोस्तों उत्तराखंड का गठन जो हुआ था दो हज़ार, दो हज़ार में, वो नौ नवंबर को ही हुआ था, इसीलिए नौ नवंबर को उत्तराखंड दिवस के रूप में मनाया जाता है। और पालमेटम, उत्तराखंड का पहला पालमेटम कहां पर उद्घाटन किया गया है? हल्द्वानी में। इसके अलावा भारत और चीन की सीमा के पास भारत के सबसे ऊंचे हर्बल पार्क का उद्घाटन कहां पर किया गया है? गाइज यहां पर चमोली जो सेक्टर है उसमें एक गांव है माणा गांव, तो इस माणा गांव में ही सबसे ऊंचा हर्बल पार्क का उद्घाटन किया गया है, याद रखिएगा। ये उत्तराखंड का मैप है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये सारे इनके डिस्ट्रिक्ट्स हैं अलग अलग, चमोली, ठीक है, अलग अलग ये सब डिस्ट्रिक्ट हैं, पिथौरागढ़ वगैरह, ये सभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलते हैं आगे। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट सवालों को हम डिस्कस कर लेते हैं उत्तराखंड से रिलेटेड, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आप लोग आंसर करते चलिएगा नीचे। ऑपरेशन मुक्ति अभियान ये किसके द्वारा चलाया गया था? अभी हमने कुछ दिन पहले ही डिस्कस किया था ऑपरेशन मुक्ति अभियान, ये उत्तराखंड के द्वारा चलाया गया था। याद आ रहा है कुछ? भिक्षा नहीं शिक्षा दो, वही अभियान था ये, ठीक है। भिक्षा नहीं शिक्षा दो, यानी कि जो बच्चे भिक्षावृत्ति में संलिप्त हैं उनको बाहर निकाला जाए और उनको शिक्षा दिया जाए, उनका पुनर्वास किया जाए। सारी बातें यहाँ पर इसके बारे में। नेक्स्ट है, भारत और अमेरिकी सेना के बीच युद्ध अभ्यास कहां पर होगा? ठीक है, युद्ध अभ्यास जो है वो औली में होगा दोस्तों। और औली कहां पर है गाइस? औली है उत्तराखंड में। क्लियर। हरेला त्योहार मनाया जाता है कहां पर? उत्तराखंड में मनाया जाता है। और यहीं पर आप मुझे एक और जल्दी से आंसर करिए नीचे, जो हरेली त्योहार है ये किस राज्य का त्योहार है? जल्दी से सभी लोग मिलकर के आंसर करेंगे, सभी लोग मिलकर के सेशन को शेयर करेंगे।
क्लियर। और हमारा बैच वगैरह जो missionsdm बैच है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग ज़रूर कॉल करके पूछिएगा। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए एप्लीकेशन हमारा डाउनलोड करिए। सेशन को जल्दी से शेयर करेंगे सभी लोग मिलकर के। हम आगे चलते हैं। फूलों की घाटी कब है, आ, मतलब कब नहीं, कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। गाइज मैं आपको शेयर करने के लिए इसलिए बोलता हूँ क्योंकि देखो हम लोग बहुत मेहनत करते हैं इस कंटेंट को तैयार करने में ना गाइज पाँच से छः घंटे लग जाते हैं और पूरी वीडियो वगैरह बनाने में पूरे छः सात घंटे लग जाते हैं इतना बेहतर कंटेंट लाने के लिए ढूंढ ढूंढ के अलग अलग जगहों से। कई जगह बहुत सारी रिसर्च करी जाती है तब आपके सामने ये सारी कुछ चीज़ें, बहुत सारे क्वेश्चन छाटे जाते हैं पीआईबी से, अलग अलग न्यूज़पेपर से कि कौन सा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के। इसलिए आप लोग शेयर भी नहीं करेंगे तो फिर मज़ा नहीं आता, मोटिवेशन नहीं मिल पाता। अरे आप इतना मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, बावजूद उसके आप लोग ना व्यूज़ ना शेयर, शेयर भी नहीं करते हैं तो ठीक नहीं है ना। इंडियन फॉरेस्ट रिपोर्ट के बारे में आपसे पूछा है, जल्दी से बताइए इंडियन फॉरेस्ट रिपोर्ट कहाँ से पब्लिश की जाती है? तो दोस्तों ये उत्तराखंड में एक जगह है देहरादून, ये देहरादून से ही पब्लिश करी जाती है गाइज। कहाँ से पब्लिश की जाती है? देहरादून से। और इसके अकॉर्डिंग भारत में सर्वाधिक वन कौन से राज्य में है? सर्वाधिक वन दोस्तों एमपी में है। क्लियर। और क्षेत्रफल वाइज, क्षेत्रफल वाइज अगर बात करें, और सर्वाधिक वृद्धि वना, वनीकरण में सर्वाधिक वृद्धि जो ये लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग सर्वाधिक वृद्धि किस राज्य में हुई है? तो दोस्तों ये हुई है आंध्र प्रदेश में। सारी बातें यहाँ पर डिस्कस करें, याद रखिएगा आप लोग। जिम कार्बेट नेशनल पार्क का नया नाम क्या है? रामगंगा नेशनल पार्क। और अगर मैं आपसे पूछूं कि इसका पुराना नाम क्या था, पहला नेशनल पार्क है, याद रखिएगा, इसका पुराना नाम था दोस्तों Hailey national park. Hailey national park इसका ओल्ड नेम था और अब जो है जिम कार्बेट इसका रामगंगा नेशनल पार्क इसका नया नाम है। नेक्स्ट है भारत का नवीनतम टाइगर रिजर्व गुरु घासीदास, यह है तिरपनवा, गुरु घासीदास तिरपनवा है, जबकि बावनवा कौन सा जल्दी से नीचे आप लोग कमेंट सेक्शन में करेंगे। आपको मैं ये बता देता हूँ कहाँ पर है, राजस्थान में है, बूंदी राजस्थान में है। चलो इतना और भी बता देता हूँ जल्दी से इसका नाम आप लोग बताएंगे कि जो बूंदी राजस्थान में बावनवा टाइगर रिजर्व है वो उसका नाम क्या है, जल्दी से आप लोग बताएंगे। हम आगे चलते हैं और नेक्स्ट जो सवाल है वो है दोस्तों हमारा कि हाल ही में विदेशी निवेश को बढ़ावा देने के लिए सेबी ने किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया है? दोस्तों ये किया है आप के वी सुब्रमण्यम, यहाँ पर आप इनकी पिक्चर देख सकते हैं। सेबी की फुल फॉर्म की बात करूं तो मैं S E B I, security and exchange board of India इसके फुल फॉर्म है। और जो है भारत में ये स्टॉक्स और शेयर मार्केट की ये जो है इसको रेगुलेट करती है सेबी। यानी कि आपसे अगर पूछ लिया जाए कि शेयर मार्केट को कौन रेगुलेट करता है भारत में, तो ये करती है security and exchange board of India SEBI. इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, पहले ये चार ही चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। इन्होंने किसकी अध्यक्षता में समिति गठित की है दोस्तों? के वी सुब्रमण्यम की अध्यक्षता में इन्होंने एक समिति गठित की है। क्यों की है? ताकि जो विदेशी निवेश है, विदेशी निवेश देश में बढ़ावा दिया जा सके, फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट है उसको बढ़ावा दिया जा सके, उसको आकर्षित किया जा सके। इसीलिए सेबी ने एक समिति गठित करी है और ये अपनी अनुशंसा देंगे कि क्या-क्या उपाय अपनाए जाएं जिससे देश में विदेशी निवेश को बढ़ावा दिया जा सके। सारी बातें आपको याद रखना, क्लियर। अब इस सेबी के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए इसका जो गठन होता है गाइस वो 1988 में होता है, लेकिन इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस उन्नीस सौ बानवे में दिया जाता है। होता क्या है देखो, स्टैट्यूटरी स्टेटस या वैधानिक हम कहते हैं सांविधिक जो संस्था इसको बनाया गया था वो उन्नीस सौ बानवे के एक एक्ट लाया गया था पार्लियामेंट में। जब देखो कोई भी एक्ट इनेक्ट कर दिया जाता है, यानी कि कोई भी एक्ट बना दिया जाता है पार्लियामेंट से, तो किसी भी संस्था को वैधानिक हम कह सकते हैं सांविधिक दर्जा मिल जाता है। तो इसको गठन तो किया गया था 1988 में, याद रखिएगा आप लोग, लेकिन इसको सांविधिक दर्जा स्टैट्यूटरी स्टेटस इसको उन्नीस सौ बानवे में दिया गया था और सिक्योरिटी मार्केट से संबंधित है ये। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। अभी जो फिलहाल इसकी चेयरपर्सन वो है, चेयरपर्सन वो है माधवी पुरी बुच। याद रखिएगा आप लोग, ये सेबी की पहली महिला अध्यक्ष हैं। सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? वो है माधवी पुरी बुच। याद रखिएगा आप लोग सारी चीज़ों को। नेक्स्ट है इसकी सब्सिडरी कौन सी है? वो है नेशनल सिक्योरिटी डिपोजिटरी लिमिटेड, ये इसकी सब्सिडरी, याद रखिएगा आप लोग। आगे चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। हमने अभी कुछ दिन पहले ही आपसे एक सवाल डिस्कस किया था गाइज कि वीके पॉल टास्क फोर्स का गठन किस लिए किया गया है। जल्दी से बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में वीके पॉल टास्क फोर्स का। हम आगे चलते हैं। जस्टिस रोहिणी आयोग, ये ओबीसी से संबंधित है, यानी कि जो ओबीसी का उपवर्गीकरण किया गया है इससे संबंधित जो आयोग का गठन किया गया था दोस्तों वो कौन सा था? जस्टिस रोहिणी आयोग। याद रखिएगा, आप इतना याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि जस्टिस रोहिणी आयोग किससे संबंधित है? ओबीसी ओबीसी से संबंधित है ये। कस्तूरी रंगन समिति, जो नई शिक्षा नीति आई थी दोस्तों, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, उसको न्यू एजुकेशन पॉलिसी का ड्राफ्ट जो तैयार किया था वो उस कस्तूरी रंगन समिति ने किया था। सेबी की पहली महिला अध्यक्ष अभी डिस्कस किया था, माधवी पुरी बुच। कौन है? माधवी पुरी बुच, सेबी की पहली महिला अध्यक्ष। नेक्स्ट है एशिया का पुराना, सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज, ये है बीएसई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। इसका गठन होता है दोस्तों 1875 में। और मौद्रिक नीति समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? जैसा कि हमने डिस्कस भी करा था, मौद्रिक नीति समिति के अध्यक्ष गाइज आरबीआई के गवर्नर होते हैं। कौन होते हैं? आरबीआई के गवर्नर होते हैं। और अभी कौन है? अभी है शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास। मौद्रिक नीति समिति में टोटल 6 मेंबर होते हैं, 3 आरबीआई से आते हैं और 3 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आते हैं। तो याद रखिएगा इन सारी चीज़ों को। वीके पॉल टास्क फोर्स की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये मंकी पॉक्स वायरस जो फैल रहा है पूरे वर्ल्ड में, भारत में उस संक्रमण को कैसे रोका जाएगा, इसलिए सरकार ने वीके पॉल टास्क फोर्स का गठन किया गया था। इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किया है? देखो जो चीन है ना भाई साहब, ये पता नहीं क्या करेगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
इतना ज़्यादा, इतनी ज़्यादा एग्रेसिव पॉलिसी जो अपना रहा है ये, और ताइवान को ये चाहता है कि ताइवान को बिल्कुल हड़प लिया जाए, पूरी हड़प नीति अपना रहा है। हड़प नीति से याद, याद आया, हड़प नीति किसने चलाई थी? डलहौजी ने। तो ये भी डलहौजी का पापा बन रहा है ये चीन, शी जिनपिंग। ये हड़प सोच रहा है कि हमारा जो एरिया है, हमारी जो भूमि है, चीन का जो भूमि सबसे बड़ी हो, तिब्बत हड़प लिया था, है ना, और जो है हमारे अरुणाचल प्रदेश पर भी अपना अधिकार जताता था। हम तो कंटाप मारेंगे ना इसको, है अगर करेगा तो हमारे तरफ इस तरह से, और अपनी सेनाओं को कभी इधर उधर कर देता है। तो विस्तारवादी, क्योंकि देखो होता क्या क्या है कि चीन जो है दोस्तों, ये चीन क्या कर रहा है, चीन अभी जो फिलहाल शक्तिशाली पूरी आ, मतलब वर्ल्ड पावर बनना चाहता है, और वर्ल्ड पावर बनना चाहता है तो इसीलिए ये चाह रहा है कि अपना दबदबा स्थापित किया जाए। इस वजह से इसको काउंटर करने के लिए अमेरिका की जो कांग्रेस है, अमेरिका की प्रतिनिधि सभा की अभी स्पीकर आई थी ताइवान में, इसके विरोध जताने के लिए इसने ताइवान के चारों ओर ड्रिल करनी शुरू कर दी, और अब तक का इसका सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास है। ये ताइवान को हमेशा डराता रहता है, धमकाता रहता है, वहाँ अपनी सेना को भेजता रहता है, धमकी देता रहता है ये ताइवान को, क्योंकि ये चाहता है। चीन क्या कहता है? चीन कहता है कि ताइवान हमारा ही हिस्सा है। चीन की जो मेनलैंड चीन है वो उसको ताइवान का ताइवान को अपनी चीन का ही हिस्सा बताता है, जबकि ताइवान कहते हैं हम स्वतंत्र देश हैं, जबकि जो मेनलैंड चाइना है वो ताइवान का ही हिस्सा है। तो एक्चुअली में मेनलैंड चाइना ही ताइवान का हिस्सा थी, पर ये नहीं मान रहे हैं इस चीज़ को। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब देखो ये देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर, ये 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 सब क्या है? अब ये सब गली गली का छोटा सा बच्चा भी बता सकता है, क्योंकि ये ताइवान है और ये यहाँ चारों ओर से क्या हो रहा है, इसको घेरा जा रहा है। अब गली गली का हर कोई छोटा सा बच्चा भी बता सकता है, तो आपको भी पता होना चाहिए, पूछा जा सकता है ना सवाल। तो देखो इसको ये घेरने की नीति इसकी शुरू से ही रही है चाइवान, चाइना की, और अब ये यहाँ पर चारों ओर ड्रिल कर रहा है, ये चारों ओर युद्ध अभ्यास किया है ताइवान के, ये दिखाने के लिए कि वर्ल्ड पावर हैं हम और ताइवान हमारा हिस्सा है। और जो नैन्सी पेलोसी की जो यात्रा हुई थी ताइवान में, उसका विरोध प्रकट करने के लिए, क्योंकि ये नीति चाइना की हमेशा से रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं चाइना की स्ट्रिंग पल्स, मोतियों की माला जो इसकी नीति है, यहाँ पर देख सक, देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पाकिस्तान के ग्वादर में, श्रीलंका में, बांग्लादेश में, म्यांमार में, इधर हर जगह इन्होंने अपने बेस बना रखे हैं, बंदरगाह सेटअप कर रखे हैं। भारत को घेरने की नीति है ये। इसी तरह से इसने चाई, चाई, ताइवान को भी घेर रखा है। तो इसकी शुरू से ही नीति रही है ये, मोतियों की माला नीति इसको बोला जाता है। और इसी वजह से यही साउथ चाइना सी में भी आ, करता लफड़ा करता रहता है। वहाँ पर भी कहता है कि नाइन डैश लाइन के भीतर हमारी जो सारी ज़मीन है, मतलब ज़मीन क्या सारा सागर जितना भी है वो सब संसाधन हमारे हैं, अब कि और देश कहाँ जाएँ अब। तो साउथ चाइना सी में भी अपना दबदबा स्थापित करना चाहता है, वहाँ भी ये अपना कंट्रोल स्थापित करना चाहता है साउथ चाइना सी में। तो सारी बातों को आप लोग याद रखिएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट सवाल है हाल ही में, तो इसका आंसर क्या है दोस्तों? इसका आंसर है चीन। ए इसका आंसर है। ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किसने किया है? ये किया है चीन ने।
चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा बढ़े चलो अभियान शुरू किया है? देखो क्या है ये, ये है दोस्तों आप जैसा जानते हैं इस बार जो हम क्या मना रहे हैं, पिछहत्तरवां अमृत महोत्सव। कौन सा अमृत महोत्सव? पिछहत्तरवां अमृत महोत्सव। क्यों मना रहे हैं? क्योंकि दोस्तों इस बार 2022 में हमारे देश को आज़ाद हुए कितने वर्ष हो गए? पिछहत्तर वर्ष हो रहे हैं। तो इसीलिए हम लोग पिछहत्तरवें अमृत महोत्सव मना रहे हैं और इसीलिए सरकार अलग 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 कैंपेन चला रही है। बाइक रैली निकाली थी, तिरंगा उत्सव चला रही है। तो ये सब किसके द्वारा चलाया जा रहा है? हर घर तिरंगा उत्सव किसके द्वारा चलाया जा रहा है? संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। और अब जो है ये नया अभियान चलाया, बढ़े चलो अभियान। ये बढ़े चलो अभियान भी दोस्तों हर घर तिरंगा अभियान का ही हिस्सा है और संस्कृति मंत्रालय के द्वारा इसको चलाया जा रहा है। क्लियर? सारी बातें यहाँ पर डिस्कस करी, कुछ और बातें डिस्कस करते हैं। इसका राइट आंसर क्या है गाइस? इसका राइट आंसर है डी। इसके बारे में कुछ और चीजें, इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? इसका उद्देश्य है, संस्कृति मंत्रालय चाहता है कि जो भारत के युवा हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें, देशभक्ति की भावना उनमें बढ़ाई जाए। इसी के उद्देश्य से बढ़े चलो अभियान शुरू किया गया है। क्योंकि हम इस बार भारत की आज़ादी का पिछहत्तर साल जश्न मना रहे हैं, पिछहत्तरवें साल का, और इसीलिए भारत के युवाओं को शामिल करने के लिए ये डिजाइन किया गया है बढ़े चलो अभियान। क्लियर? और बढ़े चलो अभियान में होगा क्या? इसमें फ्लेंस डांस की सुविधा होगी। यहाँ पर जो नर्तक हैं वो युवा जो गान होगा, युवा गान पर उस पर प्रदर्शन करेंगे। और इस एंथम को बढ़े चलो की थीम पर लिखा गया है और कंपोज किया गया है। आप लोग इस सारी बातों को याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट सवाल जो यहाँ के वो ये हैं कि हर घर तिरंगा उत्सव, कौन सा? हर घर तिरंगा उत्सव कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ये भी संस्कृति मंत्रालय का है। क्यों? क्योंकि संस्कृति मंत्रालय ने ये शुरू किया था और सरकार ये चाहती है कि आने वाले 15 अगस्त को सभी लोग हर घर में तिरंगा फहराया जाए। क्लियर? नेक्स्ट है अमृत महोत्सव। अमृत महोत्सव दोस्तों ये संबंधित है पिछहत्तरवें हम लोग जो अपना आज़ादी का पिछहत्तरवां साल जो मना रहे हैं, ये अमृत महोत्सव इसको कहा जा रहा है। और अमृत क्रांति, इन दोनों में आप लोग कंफ्यूज मत कर दीजिएगा, इसीलिए मैंने ये ये सवाल डाला है अमृत महोत्सव और अमृत क्रांति। अमृत महोत्सव संबंधित है पिछहत्तरवें साल से संबंधित भारत की आज़ादी का, जबकि अमृत क्रांति संबंधित है दोस्तों नदी जोड़ो परियोजनाओं से। क्लियर? नदी जोड़ो परियोजना से संबंधित कौन सी क्रांति है? अमृत क्रांति। और श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? आप लोग जल्दी से नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर करिए। हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट है उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा तिरंगा बाइक रैली का शुभारंभ कहां पर किया गया? दिल्ली में। कहां से कहां तक? लाल किले से लेकर के विजय चौक तक। ठीक है, ध्यान रखिएगा इन सारी चीजों को। नेक्स्ट है हाल ही में संस्कृति मंत्रालय द्वारा तिरंगा उत्सव कब मनाया गया? 2 अगस्त को मनाया गया। क्यों मनाया गया? क्योंकि दोस्तों 2 अगस्त को हमारे जो राष्ट्रध्वज के डिजाइनर हैं पिंगली वेंकैया ना, पिंगली वेंकैया जी, उनकी क्या थी? जन्म दिवस था, जयंती थी, इसीलिए तिरंगा उत्सव मनाया गया था। नेक्स्ट, तिरंगा को भारत के राष्ट्रध्वज के रूप में कब अपनाया गया? तो ये अपनाया गया गाइस 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। क्लियर? सारी बातें हमने यहां पर डिस्कस करी। अब ये जो है आज का मैंने सवाल नहीं डाला क्या? एक सेकंड, ओह सॉरी गाइज, मैं आज का सवाल डालना भूल गया, इसके लिए बहुत बहुत सॉरी। चलिए आप लोग इसी का आंसर करिए तो, है ना, इसका आंसर आप लोग करिए, कल के रिवीजन का सवाल है, आप लोग जल्दी जल्दी से आंसर करिए इसका। मैं आज का सवाल डालना भूल गया, इसके लिए बहुत बहुत सॉरी। इसका आंसर आप लोग करेंगे। प्रतिवर्ष विश्व स्तर पर हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से आंसर करिए आप लोग। नेक्स्ट है, अक्टूबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद काउंटर टेररिज्म कमेटी की विशेष बैठक की मेजबानी किस द्वारा की जाएगी? भारत के द्वारा की जाएगी, अक्टूबर 2022 में, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है, सार्वजनिक क्षेत्र की petroleum company Oil India Limited के चेयरमैन का पदभार किसने संभाला है? ये संभाला है दोस्तों रंजीत रथ ने। Clear, answer is D. Next है, दुनिया का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र का निर्माण कहां पर किया जा रहा है? ये किया जा रहा है मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में, 600 मेगावाट का है, याद रखिएगा सारी बातें। नेक्स्ट है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में साक्षी मलिक ने महिला कुश्ती में कौन सा पदक जीता? गोल्ड जीता है भारत की शेरनी ने, हरियाणा के रोहतक जिले की ये रहने वाली हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने अपना पहला चंद्र मिशन दनूरी मिशन लॉन्च किया है? दोस्तों ये लॉन्च किया है दक्षिण कोरिया का पहला चंद्र मिशन है और ऑर्बिटल मिशन है, ये याद रखिएगा आप लोग, ऑर्बिटल मिशन, ठीक है, यानी कि चंद्रमा के चक्कर लगा के आएगा ये। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषी गांव विकसित करने का निर्णय लिया है? दोस्तों ये लिया है उत्तराखंड सरकार ने। Next, laser guided anti tank guided missile का सफल परीक्षण किस युद्धक टैंक से किया गया? ये किया गया अर्जुन से, और यहां पर आप अर्जुन की पिक्चर देख सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है, हाल ही में राज्य पुलिस एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया गया है? दोस्तों ये किया गया है तमिलनाडु में, नहीं सॉरी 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 तेलंगाना में किया गया है, तेलंगाना में। क्लियर, तेलंगाना में किया गया, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है, विश्व अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय। इस सवाल का आंसर आप लोग करेंगे कहां पर? नीचे कमेंट सेक्शन में। तो दोस्तों ये था आज का डिस्कशन, बहुत अच्छे से हमने डिस्कस किया, बहुत सारा कंटेंट डिस्कस करा, बहुत सारी, लगभग एक घंटे से मैं बोल रहा हूँ, सैंतालीस अड़तालीस मिनट हो चुके हैं, ठीक है, गला दुखने लग जाता, खांसी उठने लगती है। खैर दोस्तों आप लोगों को जो हमारा missionsdm है, missionsdm के बारे में बहुत सारी और ज़्यादा जानकारी के लिए वो एक तरह से कॉम्बो पैकेज है दोस्तों। यहाँ पर आप लोगों को प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों चीज़ों की तैयारी कराई जा रही है बहुत ही अच्छे से। 10 से 12 महीने में आपका ये पूरा सिलेबस करा, करा, करा लिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। अगर आप यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, 2023 की तैयारी कर रहे हो या आगे की तैयारी कर रहे हो तो missionsdm कोर्स को जरूर ज्वाइन कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेंगी, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस मिलेगी, डेली लाइव सेशन होंगे और लाइव सेशन के अलावा आपको रिकॉर्डेड क्लासेस प्रदान की जाएंगी और पीडीएफ, क्लास नोट्स, सारी चीज़ें, आपके डाउट सेशन, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। कॉम्बो है एक तरह से, ठीक है। मेंस का पूरा सिलेबस कराया जाएगा, चारों पेपर, जनरल हिंदी, ऐसे की भी आपको, अ, प्रैक्टिस कराई जाएगी।
ठीक है, डेली डाउट सेशन होंगे, तो इसके बारे में आप लोग जरूर ज्वाइन करें मैं चाहूँगा। और इसके बारे में और अधिक जानकारी के लिए हमारे जो नंबर्स आपको प्रोवाइड कराए गए हैं उन उन नंबर्स को आप लोग ज़रूर ट्राई करें और पूछें इसके बारे में जानकारी, अधिक जानकारी के लिए। तो इसके अलावा हमारा एप्लीकेशन और telegram चैनल, उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एप्लीकेशन में हम सारी चीज़ें आपको कोर्सेज वगैरह हमारे, और वहाँ पर बहुत सारे प्रीवियस ईयर के पेपर्स डिस्कशन के लिए आपको मिलेंगे, बहुत सारे क्या कहते हैं सिलेबस के और क्लासेस वगैरह वहाँ पर मिलेंगी, और हमारी जो पीडीएफ वो telegram पर मिलेगी, तो वो telegram चैनल भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसी के साथ में वीडियो का एंड करते हैं दोस्तों। सेशन को शेयर कर दीजिए अपने भाई बंधुओं के साथ में ज़रूर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.